Hey guys, welcome to Bet India. मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आज का टिप्स होने वाले हैं hyderabad race के लिए जो 27 नवंबर 2023 में है। तो मुझे मैसेजेस आ रहे थे कि वीडियो हिंदी में बनाने के लिए। मुझे हिंदी उतना अच्छा नहीं आता है तो भी मैं कोशिश करके तुमको हिंदी में वीडियोस देने के लिए ट्राई करता हूँ। अगर कुछ तो भी मिस्टेक हुआ हो तो माफ़ कर दीजिए, अगर कुछ तो भी चेंज करना हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। तो race 1 है the Diego Rivera plate division 1। तो हो race 1200 मीटर्स का है और क्लास 5 का है। तो मेरा सिलेक्शन होगा हॉर्स नंबर 3 गोल्डन इंजो, जो चलाने वाले हैं कुलदीप सिंह। उसका स्पीड थोड़ा कम है हायर डिस्टेंस में, बट उसका स्पीड 1200 मीटर्स में अच्छा है। उसका लास्ट race आप इग्नोर कीजिए क्योंकि उसने हायर क्लास में अच्छा किया है शॉर्ट डिस्टेंसेस में, और ये गेम में उसका ऑलमोस्ट 90% चांसेस है जीतने के लिए। तो race 2 जो है the winter star plate, और वो race 1800 मीटर्स का है और क्लास 4 का है। तो मेरा सिलेक्शन होगा horse number 4 voice of dream, जो चलाने वाले हैं ए इमरान खान। तो लास्ट race घोड़े ने थर्ड फिनिश किया था और फेवरेट था क्योंकि हायर डिस्टेंस था। अभी 400 मीटर्स कम है और एक चांस दे सकता है और race सेट में जीतने का ऑलमोस्ट 100% चांस है एक घोड़े का। तो race number 3 the Diego Rivera plate division 2 जो है 1200 मीटर्स, मीटर्स और क्लास 5 race है। तो मेरा सिलेक्शन होगा हॉर्स नंबर 5 कैंटरबरी, जो चलाने वाले हैं के मुकेश कुमार। एक फ्रंट रनर हॉर्स है जो आगे आके पोजीशन लेता है। लास्ट 2 race आप इग्नोर कीजिए क्योंकि हॉर्स ने लास्ट 600 मीटर्स में गिव अप किया था। अभी शॉर्टर डिस्टेंस के कारण इसका ऑलमोस्ट 75 टू 80% चांस है जीतने का। Race 4 है the Badshah plate division 1, जो है 1100 मीटर्स और क्लास 4 का race है। तो मेरा सिलेक्शन होगा हॉर्स नंबर 4 सैंग्रियल, जो चलाने वाले हैं P Sai Kumar. Last race favourite था बट पर हॉर्स ने फेल करके थर्ड आया था इन सेम 1200 मीटर्स और क्लास भी सेम था। अभी 100 मीटर्स कम है जो कि 1100 मीटर्स का race है और ये सेट के साथ इनका एक प्लस वन एडवांटेज है। तो मुझे लगता है ऑलमोस्ट इनका 90 टू 95% चांस है जीतने के लिए। तो race नंबर 5 है the November queen plate, जो है 1400 मीटर्स और ये भी क्लास 4 race है। तो मेरा सिलेक्शन होगा horse number 6 creative force, जो चलाने वाले हैं कुलदीप सिंह। तो लास्ट race इन्होंने ऑलमोस्ट 2 लेंथ से जीता था, जो था सेम डिस्टेंस और क्लास। अभी भी मुझे लगता है कि घोड़ा सेम फॉर्म में है और विद सेम जॉकी इनका जीतने का चांसेस ऑलमोस्ट 100% है।
Race number six the black jack plate जो है थाउज़ेंड टू हंड्रेड मीटर्स और क्लास थ्री का race. तो मेरा सिलेक्शन होगा horse number two N R I sport जो चलाने वाले हैं विवेक जी। ये घोड़ा भी फ्रंट रनर है और लास्ट फ्यू races इसने अच्छा किया था बट अभी कम डिस्टेंस लास्ट फ्यू races इसने अच्छा किया था, जो था थाउज़ेंड फोर हंड्रेड मीटर्स का। अभी शॉर्टर डिस्टेंस है जो है थाउज़ेंड टू हंड्रेड मीटर्स और एक घोड़ा बहुत अच्छा भागेगा और this will be the one to beat. Race number seven the Alander plate. तो ये race है थाउज़ेंड टू हंड्रेड मीटर्स का और क्लास वन race है। तो इसमें तो चौदह घोड़े दौड़ रहे हैं, थोड़ा ज़्यादा होता है और स्पेस इशू हो सकता है। तो मेरा सिलेक्शन होगा horse number seven beauty blaze जो चलाने वाले हैं Akshay Kumar. Last second race ये घोड़ा फेवरेट था, पर सेकेंड आया था और हारा था सिटी ऑफ ब्लिस जो सेम race में भाग रहा है। पर अभी अक्षय चला रहे घोड़े को और हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि ये घोड़ा जीत सकता है। Race number eight the Badshah plate division two thousand hundred metres का race है जो कि क्लास फोर का race है। तो ये भी चौदह रनर्स है ये race पे, इसमें भी स्पेस इशू हो सकता है। तो मेरा फेवरेट हॉर्स है इसमें हॉर्स नंबर फोर मैग्नम जो कुलदीप सिंह चलाने वाले हैं। ये घोड़ा भी फ्रंट रनर हॉर्स है, जब भी स्टार्ट होता है race फ्रंट पोजीशन लेता है और लास्ट race भी इसने आराम से जीता था। बट अभी स्पेस इशू नहीं होने से, ये करेक्ट पोजीशन रहने से ये घोड़ा आराम से जीत सकता है। तो गाइस ये जो भी टिप्स मैं शेयर किया हूँ ये मेरा कैलकुलेशन पे है, आपको खेलना नहीं खेलना आपके ऊपर है, तो सोच समझ के खेलिए। और अगर आपको ये हिंदी में वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और मैं इम्प्रूव भी करूँगा आपको अच्छे वीडियोस लाने के लिए। Thank you. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you for watching guys. Thank you, tata, bye bye.